और एक नए topic के साथ हम लोग श्टार्ट करेंगे यहाँ पर और यह topic यह मुद्दा काफे दिनों से चलता हुआ रहा है और सोच रहा था मैं इस पर इस topics पर बात करने के लिए स्कूरियाट के लिए और प्लाने के लिए इसके बारे मैं और आ ऑर कर्ते हैं की और तो इसके बारे में बतंगे में प्लिए लिए अभी निउस में क्यों है इसके लिए बात करेंगे EWS जिसको इक्नोमीकल शेक्षन में क्लिए वीकर सेक्षन बोलते हैं एवी क्षेड़गत कैनाम आपने सुनाओगाक्फन इक्नोमिकल वीकर सेक्षन यह एक्नोमिकल विकर शेक्षन है सुप्रेम कोट अब होड़ 103 अमेंडमेंट यानि कि अभी सुप्रेम कोट ने बोला है यह जो मैं इस्टेटमेंट लिखा हूं यह इस्टेटमेंट दा हिंदू यह जो भी नूट पर हैं उसके दोवारा यह लिखी गई चीज़े हैं तो यह कोटा था आपको पता होगा कि हमारे देश में भारत में जब समिधान बना जब कर्स्ट्यूशन बना तो कर्स्ट्यूशन बनाने में के समय डक्टर बियारा मेटकर ने बहुत बड़ा रोल प्ले किया था और उस सेमें उन्हों ने कुछ रिजर्वेशन की बात की थी हमारे निचे के पीडिया है यानि जनको स्वीकर मना गया उनको कुछ रिजर्वेशन की बात की गई थी अरे डिया भी है लेकिन करें सुरू से अगर बात करें तो सूरू से हमारा समिधान में कहीं भी यह नहीं लिखा गया है या कहीं भी डीफाइंड नहीं किया गया था कि economic के basis पर भी हमको reservation देना चाहिए लेकिन हम लोग ने education के basis पर और social discrimination के basis पर सोचल के basis पर हम लोगों ने reservation दिया था जो लोग socially backward हो गए हैं और जो लोग educationally backward हो गए हैं सिच्छा के रूप में backward हो गए हैं या कि सिच्छा नहीं मिल पा रही है क्योंकि हम लोग को पता है कि article 21 right to life के बारे में बात करता है ठीक है article 16 equality के बारे में बात करता है कि हम सभी को equal जर्जा देनी चाहिए समानता का अधिकार देना चाहिए सभी कि सम्मान सिच्छा देनी चाहिए और जेंडर के basis पर article 15 पर जेंडर के basis पर बेसा किसी भी basis एक्षिक्शन की रिलेशन के बारे मोग और नहीं करेंगे लेकिन तो इसे इसी के तहत हम लोग ने फिर क्या इसी के त फिर गर्म क्यों हो गया यानि कि यह होट न्यूज क्यों बन गया विकॉज कि यह जब चीज़ें आगे चलती गई तो सवाल जोड़ते गए कि हमको अब उस चीज़ को चेंज करना चाहिए क्योंकि आने वाले समय अब जनरेशन होती गई हैं और अब एक हम देख रहे हैं मु जब बात चलन लगी तो हमारे 2019 में 2019 में एक amendment कर आगया amendment की मतलब की समस्वधन किया गया हमारे constitution जब भी यह चीजह होती हैं तो कुछ बदलाव किया जाता है इसलिए हमको constitution में amendment करने को पड़ जाती ए तो अव्यंद्मेंट के आगया बदलाव किया गया यह यहां पर कोई भी इकनोमिक बेसेशन नहीं था तो अमेंड मेंड मेंट करके 2019 में हमारी गवर्मेंट ने क्या कि परिजेंट गवर्मेंट ने दस परसेंट का आरचर देने की बात की थी दस परसेंट का आरचर रेजर्वेशन आपको दस परसेंट का रेजर्वेशन जन्रल कटेगरी के लिए यह आपको बात ध्यान देनी है जन्रल कटेगरी के लिए वनने की गई थी आन्द बेसिस आफ इकनोमिकल वीकर सेक्षन यानि इस बात का आपको ध्यान देनी है कि केवल जंदल इसमें आएंगे हमारे OBC, ST और SC यह तीनों यानि कि सेडूल कास, सेडूल ट्राप और अधर बैकवर्ड क्लास यह तीनों कटेगरी इसमें सामिल नहीं है इसमें नहीं आएंगी, यह 20% का अराफ्शण में आएंगी 1030 अमंध्मेंट अनुसा तीक, 2019 में यह किया गया लेकिन अब फिरraszam यह निूज में क्यों आ गया आपको बताने वाला हूँ तु queiais India में आपको पता है नहीं कि हमको पता है कि हमारे देश में हमारे इस इंडिया में आपको पता है कि legislative, executive और judiciary ये तीनों काम करते हैं अपने अपने लेवल पे ठीक है तो जो हमारा legislative होती है जो की rules को बनाती है laws को बनाती है जब किसी भी law को हम बनाते हैं तो उसके बाद आगर laws सही रहता है वो चीज़े सही रहती है according to पर्लामेंट, according to members, according to people, तो वो चीज़े क्या होती है implement होती है हमारे देश में उसको लोग follow करते हैं लेकिन अगर कोई भी rule या कोई भी law ऐसा बन गया जो कि हमारे कहीं ना कहीं उसको effect कर रही है हमारे basic structure को या हमारे constitution को या हमारे लोगों को कष्ट हो रही है उस चीज़ से उसको क्या किया जाता है उस मुद्धे को रोक दे जाता है उस बील को रुक दे जाता है उस case को रुक दे जाता है और और जब कोई भी case Supreme Court में जाता है यानि सुप्रिम कोट जाने के मतलब इसके मतलब हुआ judiciary जब जाती है यानि का अफसुर्टे जो जूडेसर में जानी है क्योंकि इस पे मुद्धा बनता हुआ रहा है शुरू से ही 2019 के पहले से ही मुद्धा आ रहा है यह मुद्धा सुप्रिम कोट में चला गया था और जब नहीं है या नहीं है और क्या यह हमारे बेसिक स्ट्रक्चर को कहीं न कहीं नुक्सान पहुचा रही है क्यों क्योंकि बेसिक स्ट्रक्चर है क्या बेसिक स्ट्रक्चर 1973 में यह हमारा केस्वा नंभारती केस्ट था केस्वा नंभारती केस्ट इसमें क्या बोला गया सुड़ यहीं कर सकते हो यहीं बोला गया इसी ले लिया गया कि अभी आज की नुए मैं आपको बता रहा हूं कि यह आज की बेसिक इस्ट्रेक्चर को मतलब की अफेक्ट कर रहा है कि नहीं कर रहा है आज की नुज में कि यह बेसिक इस्ट्रेक्चर को नहीं कर रहा है यह बता गया हमारे सुप्रीम को डिवारा सुप्रीम को इस बुला है यह वाइलिट नहीं कर रहा है बेसिक इस्ट्रिक्टर को यह अब अब रहेगा यानि कि यह कंटनीव रहेगा वन थर्ड अमांडमेंट कंस्टिशन का योग कि हमारे वीकर सक्षन के लिए बात करता है एकनॉमिकली ठीक है इतनी बात अब लोग समझ गए बाके अगर बात करे और यह तीनों वक्षन का अंसर दिया गया सु्प्रिम कोट के दौम आपको बता दें कि पैंच जजो पलहाए यानि कि फाइग जजु का बेंच होती है और यह इंदिया करो नहींदिए पांच जजो पॉस है को यह वी अगर मुंदा होता है जोने चाहिए हुंक करियी इसको कमेंट करें आप लोग की मुंदा को अगर यह तो छी होते हैं को गया जानते हैं जेभ बैटा गया तो इसकी यह बैसिस है क्या बैसिक के वैंच में 5 जजों के बैंच में यह आपको ध्यान diciendo जो까지 जो पाच जजो केensionalप्ष में तीन यज़ ऐसे थे जो कि ये बोले कि ये अफेक्ट नहीं कर रहे है basic structure की अफेक्ट नहीं कर रहे है ये मननने था फिर उन्हेतन तेन जज ने ये बोला कि Supreme को इसमारिम कंसे नुकैंक ए अच्छा है ठीक है है यानि कि उन्होंने बोला कि अगर हम बात करें सी एश्टी और ओविस्टी को जो कि बाहर रखा गया है इस चीज से इस रिजर्वेशन से यह अच्छा चीज है इन्होंने कौन बोला यह तीन जज बोलेते हैं अभी दो जज की बात नहीं कर रहे हैं क्योंकि टूटल कितने ह है तिसरा पॉइंट यह था कि नाट एलाउड ओवर 50 परसेंट रिजर्वेशन एक 1952 केस यानि कि आपको पता होगा कि 1952 का यह केस था जो कि कि किसी भी कटेगरी को 50 परसेंट उसके ऊपर नहीं दे सकते हो तो उसको भी एफेक्ट नहीं कर रहा है यह कौन बोला था यह ती जवाब दिया गया था कि यह कहीं भी एफेक्ट नहीं कर रही है हमारे किसी भी तीनों को राइज लेकर लेकिन दो जज़ ऐसे थे निकल कर सामने आए दो ज़ज पात जजों में से दो ज़ज इन्होंने यह बोला दो ज़ज ने यह बेसिक इस्ट्रक्टर को एफेक्ट कर रही है यानि कि यह तीन ज़ज के खिलाफ थे दो ज़ज जो की पात ज़जों में से दो ज़ज यह मानना था कि यह चीज़ गलत है इसको रोख देने चाहिए इस जरवेशन को स्टॉप कर देनी चाहिए लेकिन तीन ज़ज ऐसे थे जो कि इन्होंने यह बोला यह कोई भी डीटल डी आठेक्ट नहीं कर रहे हैं और इसके तीनों कोमस के दो ज़ज खिलाब थे और तीनों कि तीन ज़चेग्स के, प्यक्रेंड ऑलों में तो अभी के कहें न कहिंतिख तहाथ के एकोडिंग झीज को 10% को 103 अमंडमेंट को कांटिनू किया लिया है अभी चलेगा यह यह मना जा रहा हूं कि एक कांटिनु रहेगा लेकिन अभी मैं आपको बताने तो क्या केटेग्रिया रहेगा जिसे के define कर जाएगा तेरी परसंट में आ रहे हो या नहीं आरहे हो तो उसको आप सब्सक्रम सकते हैं जबाब दिया जा सकता है और आप इसके बारे में कि इस नहीं नहीं हुआ कि आपसुलूटली अगर क्योंकि हम इन्हांदाता ने पाल नहीं आइड क्यों नहीं कर दिया क्योंकि उनको पता था कि अगर economical section के अगर लेकर बात करें पैसिस को लेकर बात करें तो अगर आज मैं गरीब हूं तो कल हो सकता है का अमीर हो जाओं तो तो हो सकता है कल गरीब हो जाओं तो यह चीज़ होती रहती है इसलिए हमारे समिन्हान दाता ने इस चीज़ को फालो नहीं किया लेकिन आज के अभी के समय के अगर बात करें तो सायद यह सही हो लेकिन अगर मेरे हिसाफ से बात करें तो क्रीमिल लेयर का फर्मूला अपनाना चाहिए कि क्रीमिल लेयर का मतलब यह है कि जो बेक्ति अगर आज गरीब है और कल जाकर अमीर हो जाता है तो उस पर जाच बैटनी चाहिए कि किस कटेगरी सबीक है और अमीर है जो इसको 10 परशंट नहीं देना चाहिए लेकिन आगर वो गरीब है यह माना जा रहा है कि आभी के समय में जो इनसान अमीर है इस कतेकरी में नहीं आ रहा है क्ट करने अभी बताऊंगा इस क्तेक्री कर्ष नहीं जाहें यह चीज़ां के बहुत सारी मुद्दाएं हैं जिस पर डिसक्स करनी चाहिए और इसको समझने चाहिए आला कि सुप्रीम कोट जब इसको कांटिनिव किया है तो गलत कर नहीं सकता है है यहां बात करते हैं कि 231 जो है हमारी जनल क depend कि सी मुद्द कि कि स्कहरि की करते हैं कि इस डैं के एक snippet को देनीsmith चाहिए आजिए बात करते हैं सब्साइब बात करने वाला है कि कौन कौन सो सकता है किस सहलेगे कि कोई भी परसन के बाइगा रसन द्री रस में आनी क् ses चाहिए अधेशर्म में नहीं होनी चाहिए डूसरा है यानि इसकी सेलरी जो होनी चाहिए आठ लाख पर येर सेलरी उससे कम होनी चाहिए ठीक है तब जाकर हम बोल सकते हैं कि तेन परसेंट रेजर वसन में वह आएगा थाड़ है लैंड सुल्ड भी लेस दें फाइफ हेक्टर यार यानि कि पांच एकर से कम उसकी लैंड होनी चाहिए तब ज सामिल रहा है तो उसको 10% मिलेगा वरना फिर आगर आपके पास आठ लाख एर के ज्यादा है या कोई हो रहे हो यानि कि अब पर सब्सक्राइब नहीं आउगे भद ही आप यह इस वासाव को ध्यान देनी है लास्त पोच्टक्ष्चन पूछ सकता हम मैं आप से कि जो एक सो तीन नंबर का जो हमारे कस्टूशन में अमेंड मेंड मेंड किया गया था उसके आप फोकस डालिए और उसके बारे में कुछ लिखिए एकार्डिंग तुदा कस्टूशनल जो चीज़े हैं जो फिचर से उसको इंक्रोड करके आप लिख सकते हो यह मेंड का में आया की नहीं आया जरू कमेंट करिएगा और कैसा लगा यह टापिक जरू बताईएगा थैंक्यू